Hello friends, welcome back to the channel PARAM IAS the virtue of humanity. आज हम अगेन लेकर आए हैं UPSC 2018 previous year paper set A. आज हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे 41 टू 41 टू 60, ठीक है। इसके पहले के जो क्वेश्चंस है उनकी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, आप पहले उन वीडियोस को देख लें, उसके बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। सो, सीधे हम चलते हैं क्वेश्चन 41 पे। उसके पहले अगर आपने आ, सब्सक्राइब नहीं किया है कोर्स को तो प्लीज इस कोर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए, सो that जो भी नीडी पीपल हों उन तक ये वीडियो पहुंच सके, ठीक है। बिल्कुल भी फ्री है, आप फ्री साइन अप कर सकते हैं। चलिए सो सीधे क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे जो 41 पहले जो क्वेश्चन आता है, consider the following statement. Again दो स्टेटमेंट दी गई है और हमसे पूछा जा रहा है करेक्ट, ठीक है। सो, डायरेक्टली हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे, सी। अब ये uh, मतलब both one and two are correct. अब ये किसका क्वेश्चन है, ये आपका जो क्वेश्चन है वो है पॉलिटी का, ठीक है। पॉलिटी का क्वेश्चन है, लक्ष्मी लक्ष्मीकांत चैप्टर गवर्नर, मतलब गवर्नर चैप्टर आप पढ़ेंगे तो आपको वहां पे डिटेल मिल जाएगी। फिलहाल हम बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस करने से क्वेश्चन वीडियोस सॉरी वीडियोस जो होते हैं वो लंबे हो जाते हैं, तो हम यहाँ पे शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। आप चैप्टर प्लीज एक बार देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है the well known painting Bani Thani belongs to, ठीक है, बनी ठनी पेंटिंग्स की बात की जा रही है। सो, जैसा कि आपको पता है ये आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है और यहाँ पे पेंटिंग से रिलेटेड है, ठीक है। सो कहा जाता है आपके पेंटिंग हो गए, आर्किटेक्चर हो गए, कुछ वहां पे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको रिवाइज करके एग्जाम से पहले जाना चाहिए, ठीक है। ओके, सो इसका करेक्ट आंसर हमारा होगा डी, किशनगढ़ स्कूल। मतलब बनी ठनी जो पेंटिंग है, Bani Thani refers to Indian miniature painting. Bani Thani जो पेंटिंग है वो मिनिएचर पेंटिंग है, ठीक है ना। मिनिएचर का मतलब होता है जो छोटी छोटी चीजें बनाई जाती है, किसी भी बड़े आकार को ना बना के उसकी छोटा वर्जन बनाया जाता है, छोटी सी स्टैचू बनाई जाती है, छोटी सी मूर्ति बनाई जाती है, ठीक है, तो उसे मिनिएचर कहते हैं। वो हो गया miniature painting painted by Nihal Chand. अब ये नाम जो है इनका Nihal Chand from Marwar school of Kishangarh, ठीक है। So Marwar school of Kishangarh, Kishangarh school directly. तो ये यहाँ पे अगर ऑप्शन दिया रहता मारवाड़ स्कूल तो वो भी करेक्ट होता, किशनगढ़ स्कूल तो वो भी करेक्ट है। बनी ठनी पेंटिंग में आ, क्या बनाया जाता है? सो बनी ठनी पेंटिंग में वुमेन को पोर्ट्रे किया जाता है जो बहुत ही ग्रेसफुल और एलिगेंट दिखते हैं। Next question number 43, what is thermal high altitude area defence, THAAD short में जिसे कहते हैं, समटाइम सीन इन न्यूज, सो उस टाइम न्यूज में रही होगी, सो इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। सो ऑब्वियसली न्यूज से है तो ये current affair का क्वेश्चन हो जाता है। ऑप्शन जो हमारा करेक्ट है वो है C, an American anti missile system. अब थोड़ा सा देख लेते हैं। Thermal high altitude area defence और THAAD is, is an anti ballistic missile system of US army जो शूट करता, कर सकता है short, intermediate and medium range ballistic missiles in their terminal phases, ठीक है। सो याद रखना है, टर्मिनल फेज में शूट कर सकता है short range, intermediate and medium range, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है। THAAD previously called theatre high altitude area defence, मतलब पहले यहाँ पे टर्मिनल नहीं था, पहले यहाँ पे था थिएटर, ठीक है। ओके, सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 14, with reference to cultural history of India consider the following statement. 44 number question, again यहाँ पे क्वेश्चन कल्चर से पूछा गया है, आर्ट एंड कल्चर से। हम्म, सो ये अच्छा करेक्ट हमारा आंसर क्या होगा? बी, मतलब 2 and 4 are correct. So Tyagaraja created several new ragas, correct है। And Annamacharya kirtanas are devotional songs in praise of Lord Venkateshwara, so this is also correct, ठीक है। सो सेंट त्यागराज ने थाउजेंड्स ऑफ डिवोशनल कॉम्पोजिशन बनाए थे, ठीक है, जिसमें मोस्टली तेलुगु लैंग्वेज में होते थे। मतलब जो ज्यादा से ज्यादा uh, जो लैंग्वेज में उन्होंने बनाया है वो है तेलुगु लैंग्वेज। जितने भी डिवोशनल कॉम्पोजिशन उन्होंने, मतलब बहुत सारे डिवोशनल कॉम्पोजिशन उन्होंने बनाए थे और वो मोस्टली तेलुगु लैंग्वेज में होते थे। एंड Praise of Lord Rama not Lord Krishna. अब फर्स्ट स्टेटमेंट अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लॉर्ड कृष्णा लिखा हुआ है, सो लॉर्ड कृष्णा नहीं है, लॉर्ड रामा, ठीक है। So most of the Tyagaraja Kirtis are devotional songs in praise of Lord Rama, not Lord Krishna, ठीक है। Okay, why this questions were asked. अब ये uh, आपको लग सकता है कि क्यों ये क्वेश्चन पूछा गया, because in 2017 was the 250th birth year of Tyagaraj and Annamacharya, ठीक है। सो क्वेश्चन जो UPSC में पूछे जाते हैं वो बहुत यूनिक होते हैं, ठीक है। किसी को डिफिकल्ट लगता है, किसी को मॉडरेट लगता है, इजी किसी को नहीं लगता ऑब्वियसली, ठीक है। सो uh, जो भी चीजें करंट में, इसलिए कहा जाता है जो करंट की चीजें चल रही है आपको उस पर ध्यान रखना है। अब 250th बर्थ एनिवर्सरी जो बर्थ ईयर थी ये मनाया गया था त्यागराजा एंड अन्नामाचार्य का 2017 में। अब आप देख सकते हैं क्वेश्चन जो आया है 2018 के पेपर में आ गया है। सो, इसलिए आपको चीजें माइन्यूटली नोटिस करनी है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 45, Uh, which one, uh, which of the following are regarded as the main feature of rule of law? So again ये क्वेश्चन आपका पॉलिटी से है, ठीक है। वहां पे आपको कहाँ पे मिलेगा ये, Laxmikanth chapter fundamental rights, fundamental rights जो चैप्टर है लक्ष्मीकांत में, वहां पे आपको मिल जाएगी। इसके साथ ही क्लास 11 की जो एनसीईआरटी है वहां पे भी दी गई है। Rule of law implies that all individuals, all individuals मतलब सारे अमीर गरीब सब, मैन विमेन, फॉरवर्ड बैकवर्ड, सब, सारे कास्ट, सब, सब कुछ, all are subjected to the same law. मतलब रूल ऑफ लॉ की अगर बात की जाए तो अमीर हो गरीब हो, मैन हो वुमेन हो, फॉरवर्ड क्लास हो बैकवर्ड क्लास हो, सबको सेम लॉ अप्लीकेबल होता है, किसी के लिए अलग किसी के लिए अलग नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, 1, 2 एंड 4। देख लेते हैं, लिमिटेशन ऑफ पावर्स, ठीक है, करेक्ट पूछा गया है, equality before law and liberty and civil rights. Okay, move करते हैं question number 46। Question number 46, which one of the following statement correctly describe the meaning of legal tender money? ठीक है, legal tender money again economy का क्वेश्चन है, ठीक है, ये इकोनॉमी का क्वेश्चन है। करेक्ट हमारा जो है B, the money which a creditor is under compulsion to accept in settlement of his claims. मतलब legal tender money is a type of payment that is protected by law, ठीक है, also known as forced tender, ठीक है, फोर्स टेंडर भी जिसे कहते हैं, विच इज वेरी सिक्योर्ड, बहुत ज्यादा सिक्योर्ड होती है। uh, कैसे सिक्योर्ड होती है? Because no one can refuse to accept due to law. मतलब जो लीगल टेंडर मनी होती है कोई भी उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता, रिफ्यूज नहीं कर सकता टू एक्सेप्ट। और न्यूज में भी ये uh, उस समय थी, न्यूज में कहाँ पे थी? Crypto currencies. Crypto currencies are not legal tender in India, ठीक है। यहाँ पर हम ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे ऑब्वियसली, फिर कभी किसी और जब हम इकोनॉमी का चैप्टर कर रहे होंगे तो वहां पे हम डिस्कस कर लेंगे डिटेल में, बट ये आप समझ जाइए ओवरऑल लीगल टेंडर मनी क्या होता है। ओके, चलिए question number 47 next. If a commodity is provided free to the public by the government then, so 47 economy का क्वेश्चन है, करेक्ट जो हमारा होगा answer C, the opportunity cost is transferred from the consumers of the product to the tax paying public. Question number 14, uh, increase in absolute and per capita real GNP do not, cannot a, uh, a higher level of economic development if. 48 question again economy का है, आंसर होगा हमारा C, poverty and unemployment increase. अब देख लीजिए per capita GNP, per capita GNP total value होती है of all goods and services produced by a country in a year. इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट से इनकम होती है, इंक्लूडेड होती है। अब इसे डिवाइड कर देंगे by number of people living there, ठीक है, जितने लोग वहां रहते हैं। वैसी कंट्री जहां फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है, GNP per capita is more accurate economic indicator होती है, ठीक है। अब जीएनपी इक्वल टू क्या होता है? जीएनपी इक्वल टू होती है GDP plus net income inflow from abroad minus net income, अब यहां पे क्या होगा, आउटफ्लो, ठीक है, आउटफ्लो टू फॉरेन कंट्रीज, ठीक है। सो जीएनपी आपकी क्या होती है, GNP equal to GDP plus net income inflow from abroad जो आ रहा है minus net income outflow to foreign countries, ये होती है आपकी जीएनपी, ठीक है। सो इतना काफी है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Question number 49, consider the following statement. Again, uh, statements कुछ दी गई है जिसमें से हमें करेक्ट पूछा गया है। Human capital formation as a concept is better explained in terms of process which enables. अब अगेन ये क्वेश्चन आपका इकोनॉमी से आता है और डायरेक्टली जो हमारा आंसर होगा C, 2 and 4. 2, increasing the knowledge, skill, uh, skill levels and uh, capacities of the people of the country. It is correct. And the 4, uh, accumulation of uh, intangible wealth. So NCERT class 11 जो है, uh, India's economy development chapter 5, वहां पे इसकी कंप्लीट डिटेल दी गई है, वहां पे आप जाके डिटेल में पढ़ सकते हैं। Next question number 50, uh, despite being a high saving economy, capital formation may not result in significant increase in output due to. So 50 question again आपका इकोनॉमी का है। Uh, 50 डायरेक्टली हमारा जो आंसर होगा हाई कैपिटल आउटपुट रेशियो, ठीक है। Next question number 51, after the Santhal uprising subsided, what were the measures taken by the colonial government? ठीक है, सो ये मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन है। सो डायरेक्टली हम यहाँ पे आंसर टिक करेंगे, सी uh, होगा हमारा करेक्ट आंसर, बोथ, मतलब 1 2 बोथ आर करेक्ट, करेक्ट पूछा गया है। मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन है तो आप ये सारी चीजें रिवाइज कर लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। The territories called Santhal Parganas were created and it became illegal for a Santhal to transfer land to a non-Santhals, ठीक है। तो वहां पे डिटेल में दी गई है, तो वहां पे आप पढ़ लीजिएगा। चलिए next question number 52, economically one of the result of the British rule in India in the 19th century was. 52 again आपका मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन है, आंसर होगा C, commercialisation of Indian agriculture, ठीक है। स्पेक्ट्रम भी uh, जो चैप्टर 8 है स्पेक्ट्रम में, economic impact of British rule in India, page number 274, so वहां पे आप देख लीजिएगा, वहां पे इसकी डिटेल दी गई है। चलिए next question number 53, if the President of India exercises power as provided under Article 356 of the Constitution in respect of the particular state, then polity का क्वेश्चन है डायरेक्टली, ठीक है। लक्ष्मीकांत चैप्टर इमर्जिंग प्रोविजंस, किसको कि, क्या क्या प्रोविजंस हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट के लिए क्या है, गवर्नर के लिए क्या है, सो वहां पे ये डिटेल आपको दी गई है प्रेसिडेंट के लिए, सो आप वहां पे जाके पढ़ सकते हैं। डायरेक्टली हमारा जो आंसर होगा वो होगा B, the powers of the legislature of that state shall be exercisable by or under the authority of the parliament. Next question number 54, consider the following pairs. यहाँ पे क्राफ्ट दी गई है और हेरिटेज दी गई है, ठीक है।
पूछा गया है कौन सा करेक्टली मैच्ड है। So only one is correct. First Puthukuli shawls Tamil Nadu is correct. Next question number 55, in which of the following areas can GPS technology be used? Science and tech का क्वेश्चन है। आपने देखा अभी तक जो क्वेश्चंस हमें मिले थे इकोनॉमी से मिले थे, पॉलिटी से मिली थी, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन थे और मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चंस थे। ठीक है, अब हमें ये पहला क्वेश्चन हमारा मिल रहा है साइंस एंड टेक का। ठीक है, mobile phone operation, banking operation, controlling the power grid, select the correct, obviously correct हमें बताना है। सो 55 का जो आंसर होगा हमारा डी, ऑल दी अबव। और ये ऐसा माना भी जाता है कि most of the time science and tech के जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें जो ऑल ऑफ दी अबव ज्यादातर करेक्ट होते हैं। आई डोंट नो, हर जगह ये एप्लीकेबल नहीं होता है, सो डायरेक्टली आंख बंद करके मत करिएगा, पढ़ लीजिए क्वेश्चन का बैकग्राउंड क्या पूछ रहा है, उसके बैक में क्या थ्योरीज हैं, वो थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन इजी लगता है बट इजी होते नहीं हैं। Okay, question number 56, consider the following statement. Again दो uh, तीन स्टेटमेंट दी गई है हमें, इकोनॉमी का क्वेश्चन है, आंसर होगा हमारा यहाँ पे C, 2 and 3। Treasury bills are issued by the government of India and there are no treasury bills issued by the state government. State government के द्वारा कोई भी ट्रेजरी बिल इश्यू नहीं होते हैं। And third, treasury bills offer are issued at a discount from the par value. ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो RBI चैप्टर है और RBI से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट्स हैं वो डायरेक्टली नहीं आएंगे, लेकिन आपको वो कंसेप्ट पता होना चाहिए, उसका लॉजिक समझ में आना चाहिए। ठीक है, so these topics should be revised before the exam. Okay, next question number 57, consider the following statement. अब ये क्वेश्चन आपका आ गया ज्योग्राफी से। ठीक है, ज्योग्राफी के क्वेश्चन पहले भी मिले थे हमें। The earth magnetic field has reversed every few hundred thousand year. ठीक है, करेक्ट पूछा गया है। सो, यहाँ पे सबसे पहले मैं ये बता दूं, हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, 1 एंड 3, मतलब पहला हमारा करेक्ट है और थर्ड हमारा करेक्ट है। When living organism originated they modified the early atmosphere of the earth. So this is correct. अच्छा, थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि सेकंड ऑप्शन क्यों रॉन्ग है।
There are three stages in evolution of present atmosphere. When the uh, अच्छा यहाँ पे स्टेटमेंट मैं पढ़ लेती हूँ। When the earth was created uh, more than 4000 million year ago, there was 54% oxygen and no carbon dioxide. Okay, so in early atmosphere, water vapor, nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia and very little free oxygen. मतलब यहाँ उल्टा कर दिया गया है। 54% ऑक्सीजन नहीं, वो बहुत ही कम था, मतलब वेरी लिटिल, बहुत ही कम था, बहुत ही कम था ऑक्सीजन, और कार्बन डाइऑक्साइड वाज प्रेजेंट। इसके साथ methane, ammonia, water vapour, nitrogen, ये सारी चीजें अर्ली एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट थी। That's why this second option is correct, sorry wrong. Next question number 58, the term WannaCry, Petya and the Eternal Blue sometime mentioned in the news recently are related to. अभी किससे रिलेटेड है? ऑब्वियसली न्यूज में चल रही होगी उस टाइम, तो इस वजह से ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब यहाँ पे जो आप टर्म्स देख रहे हैं, WannaCry, Petya and Eternal Blue, what these are? These are ransomware. Ransomware जो होते हैं एक तरह से साइबर अटैक होते हैं। ये तीनों जो हैं वो एक साइबर अटैक है। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा cyber attack. It is not crypto currency, ये नहीं है, मिनी सैटेलाइट, ये सब तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। So these are not cyber attack जो है हमारा करेक्ट आंसर है। अब साइबर अटैक में क्या होता है, तो ये जो रैंसमवेयर साइबर अटैक जब किया जाता है तो जिस भी सिस्टम पे साइबर अटैक होता है वो सिस्टम लॉक हो जाता है और उसको अनलॉक करने के लिए कुछ रैंसम, कुछ अमाउंट डिमांड की जाती है, ठीक है। इसलिए दिस इज कॉल्ड रैंसमवेयर, ठीक है। ये रैंसम बिटकॉइन में लिए जाते हैं। आपने बहुत टाइम सुना भी होगा कि uh, किसी कंपनी पे रैंसमवेयर हो, अटैक हो गया है। So these are cyber attacks. Okay, so move करते हैं next question number 59। With reference to the circumstances in Indian culture, the concept of conservation agriculture assumes significance. Which of the following fall under the conservation agriculture? So 59 का हमारा करेक्ट आंसर होगा C, 2 4 5। अब अगर आपने ये क्वेश्चन, जिन्होंने भी उस टाइम 2018 का पेपर दिया होगा उन्हें ये क्वेश्चन या तो बहुत टफ लगा होगा या तो बहुत इजी लगा होगा। अभी इजी किनको लगा होगा? टफ तो उनको लगा होगा जिन्होंने मतलब जिनको याद नहीं आ रहा होगा या एलिमिनेट नहीं कर पा रहे होंगे या जो, ठीक है, सो उसकी बात नहीं करते। अब इजी किनको लगा होगा? इजी उनको लगा होगा जो कुरुक्षेत्र पढ़ते हैं। और जो कुरुक्ष, ऐसा नहीं है कि कुरुक्षेत्र और कुरुक्षेत्र और योजना को पूरा एकदम पेज बाय पेज पढ़ना है, नहीं, जो पॉइंटर्स होते हैं, जो मेन हेडिंग्स होती है वो आपको ध्यान से पढ़ना है और आ, हर टॉपिक के पीछे का कंसेप्ट पूरा क्लियर कर लेना है, ठीक है। सो अगर आपने पढ़ा होगा तो कुरुक्षेत्र में फेब टू थाउजेंड की जो मैगजीन थी, फेब 2018 कुरुक्षेत्र की जो मैगजीन थी, वहां पे इसके बारे में दी गई थी, डिटेल आई थी, और उसमें जो की फीचर दिए गए थे ना, वही यहाँ पे ये स्टेटमेंट्स में यहाँ पे पूछा गया है। सो आप देख सकते हैं क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आते हैं, डायरेक्टली है ये स्टेटमेंट। अगर आप चाहें तो वो फेब 2018 का कुरुक्षेत्र उठाकर देख सकते हैं, वहां पे आपको मिल जाएगी। ठीक है, सो करेक्ट हमारा आंसर होगा 2 4 5, मतलब adopting minimum tillage, uh, using crop residues to cover soil surface, and fifth adopting um, spatial and temporal crop sequencing, crop rotation. So ये डायरेक्टली स्टेटमेंट दिया गया है। सो ये हमारा करेक्ट आंसर है सी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 60, the term sixth mass extinction is often mentioned in the news, the context of discussion. ठीक है, अब आप देख सकते हैं जो स्टेटमेंट हमारी दी गई है, कितनी स्टेटमेंट की जो लाइनें होती है कितनी बड़ी है, एक छोटे छोटे तीन चार वर्ड के स्टेटमेंट नहीं है। सो इसीलिए हमें कहा जाता है कि आपको अपनी रीडिंग पे ज्यादा ध्यान देना है, सो दैट कि आप क्वेश्चन फास्टली भी रीड कर सकें और अंडरस्टैंड करने के साथ साथ पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि हमें सिर्फ ऑप्शन जो स्टेटमेंट्स दी गई है बस रीड करना है, रीड करने के साथ साथ उसको समझना भी है। और एग्जाम के हॉल में कितना प्रेशर होता है, ऑलरेडी बहुत प्रेशर होता है। सो इस वजह से हमें रीडिंग की हैबिट स्टार्टिंग से ही रखनी चाहिए। ठीक है, कि फास्ट रीड करना है और करेक्टली रीड करते जाना है। चलिए, ये current affair का क्वेश्चन है और थोड़ा सा ये क्वेश्चन आप इसको टफ कह सकते हैं, थोड़ा सा टफ कह सकते हैं। इसका जो आंसर होगा आपका क्या होगा, डी होगा। Mankind's over exploitation, uh, misuse of natural resources, fragmentation, loss of natural habitats, uh, destruction of ecosystems, pollution and global climate changes. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओह ओके, ठीक है, सो ओके ओके सो आज के लिए इतना ही, दैट्स ऑल फॉर टुडे। अगर आपको थोड़ी भी topic समझ में आई हो, कोई भी डाउट हो और भी कोई क्वेश्चन आपको हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको मैं आंसर कर दूंगी। ठीक है, सो आज के लिए बस इतना ही। कोर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और क्योंकि ये कोर्स फ्री है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर बहुत नज़दीक है, कोई नए टॉपिक्स अभी पढ़िए मत, रिवाइज जितना हो सके उतना करिए। सो ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।